अर्मा डिलो सबसे चालाग जानवर क्यों उमर को सौधी अरब से क्यों निकाला गया भारत की मिस उनिवर्स कौन है जानने के लिए वीडियो के अंतक बने रहें दो आपको तो पता ही होगा कि चाय का विसकार चाइना में हुआ था लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया की सबसे महगी चाय चाइना में ही मिलती है जिसकी कीमत लगवग 9 करोड है इस चाय का नाम दहॉंग पो है जिसका उत्पादन सिर्फ चाइना में ही होता है यह चाय एक खास पेड़ से तयार होता है ऐसा माना जाता है कि इस चाय को पीने से सभी बिमारियों से चुटकारा मिलता है इसलिए यह चाय मांगी है क्या आप फ्यूचर को देख सकते हैं अगर ऐसा कोश्चन आपको पूछा जाए तो आपका क्या रियक्शन होगा दोस्तों आप जेरूर बोलेंगे कि यह बिल्कुल नहीं है लेकिन मैं आपको बता दो 1930 के एक आर्टिकल में पहले ही बता दिया गया था कि हम फ्यूचर में व सफल बिजनेसमेन भी रतन टाटा के पिताजी जयार्डी टाटा एरलाइन से बहुत प्यार करते थे यह कहानी है तब की जब रतन टाटा की पिता जयार्डी टाटा भारत के एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर थे वो समय फ्लाइट रेक आफ के लिए तयार हो रही थी और टाटा वहाँ पर पहुँची और उनको लगा कि टॉयलेट ठीक से साफ नहीं है तब उन्हों ने साफ करने वालों से मिलकर टॉयलेट साफ किया दोस्तो अर्माडीलो नाम का जानवर एक ऐसा जानवर होता है जो किसी भी खत्रे को भाप लेता है और भापते ये गोल हो जाता है और कोई जानवर आकर भी इसका कुछ नहीं विगाड़ पाता क्योंकि इसकी बाहरी परत बहुत ही मजबूत होती है दोस्तो एक रिसर्च के मताविक किसी भी चीज को लेकर फालतों का सूचना इंसान के आदत होती है दोस्तो एक लड़की को देखिए जिसकी उम्र उन्नीस वर्स है ये नेपाल की रहने वाली है इसका नाम बंदना नेपाल है इन्होंने गिनीज वर्ल्ड रिकोर्ड बनाया है सुनना चाहोगे कैसा वर्ल्ड रिकोर्डिंग तो सुनिए 126 घंडे यानि 5 दिन लागा तार बिना रुके बिना सोए बिना बैठे और बिना कुछ खाए डांस किया और वो भी अपने चेहरे के स्माइल के साथ इन्होंने 23 नवंबर 2018 को डांस करना शुरू किया था और 28 नवंबर 2018 को बंद किया अब तक का सबसे महंगा ताज हरनाज को और सिंधो ने पहना जिसमें 1170 हीरे जड़े हैं और ताज की कीमत 37 करोड से अधीक है हाली में महरास्ट के नासिक में घोड़े का मेला लगा था जहां पर दुनिया का सबसे महंगा घोड़ा को लाया गया था इस घोड़े की कीमत 5 करोड लगाई गई थी इस घोड़े की खासियत यह है कि यह दुनिया का सबसे लंबा घोड़ा है जिसकी लंबाई 68 इंच है तथा यह घोड़ा का पूरा शरीर काला रंगा है इस घोड़े को चमकदार बनाने के लिए 10 लिचर दूद, 1 लिचर घी, अंडे और मेवे खिलाए जाते हैं तो आपको हमारा एफेक्ट कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स पर सजिस्ट करें